फ्रेंड्स, और वीडियोस के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में हम s.st के Important questions करने वाले हैं जो कि सीटेट के एग्जाम में आ सकते हैं और पूछे जा सकते हैं। इनको आप जरूर कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। तो हम शुरू करते हैं जी। पहला जो क्वेश्चन है वो है, जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं है उसको क्या कहा जाता है? जिस समय का या काल का कोई लिखित हैंड रिटन मतलब कोई विवरण नहीं है तो उसको क्या कहा जाता है? तो ए ऑप्शन है प्रागैतिहासिक काल जिसको प्री हिस्टोरिक पीरियड बोलते हैं। बी ऑप्शन है आद्य ऐतिहासिक काल जिसको प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड बोलते हैं। सी ऑप्शन है पूरा पाषाण काल जिसे पैलेोलिथिक पीरियड बोलते हैं। डी ऑप्शन है ऐतिहासिक काल जिसको हिस्टोरिकल पीरियड बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जिसका कोई लिखित विवरण नहीं है, रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, प्रागैतिहासिक काल यानी कि pre historic period. Next question है जी, आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? तो आदि मानव ने सबसे पहले किस पशु को पालतू बनाया था? तो ए ऑप्शन है बैल, बी ऑप्शन है कुत्ता, सी ऑप्शन है गाय, डी ऑप्शन है हाथी। तो किसको पालतू बनाया था सबसे पहले आदि मानव ने? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, कुत्ता यानी कि डॉग। ठीक है जी, आदि मानव ने सर्वप्रथम कुत्ता को पशु पालतू पशु बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया था? तो मानव ने सबसे पहले आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया था? तो ए ऑप्शन है पहला मध्य पाषाण काल, बी ऑप्शन है नवपाषाण काल, सी ऑप्शन है ताम्रपाषाण काल, डी ऑप्शन है कांस्य काल। तो कब शुरू किया था, कौन से काल में आग का प्रयोग मानव ने? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, नवपाषाण काल। ठीक है जी, मानव ने आग का प्रयोग नवपाषाण काल में प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तो मानव ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था? तो ए ऑप्शन है लोहा, बी ऑप्शन है चांदी, सी ऑप्शन है तांबा, डी ऑप्शन है पीतल। तो किस धातु का प्रयोग किया था मानव ने सर्वप्रथम सबसे पहले? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, तांबा यानी कि कॉपर। सबसे पहले मानव ने तांबे का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव द्वारा उपयोग में लाई जाने वाली पहली फसल कौन सी थी? तो मानव द्वारा सबसे पहले उपयोग में लाई जाने वाली पहली फसल कौन सी थी? तो ए ऑप्शन है चावल, बी ऑप्शन है जौ, सी ऑप्शन है गेहूं, डी ऑप्शन है ये सभी। तो कौन सी फसल थी जो मानव द्वारा उपयोग में सबसे पहले लाई गई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, गेहूं यानी कि वीट। गेहूं फसल जो है वो मानव द्वारा सबसे पहले उपयोग में लाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक और उपभोक्ता किस काल में बना था? तो जो ह्यूमन था, जो मानव था, वो खाद्य पदार्थों का उत्पादक यानी प्रोड्यूसर और उपभोक्ता यानी कंज्यूमर कब बना था? तो ए ऑप्शन है मध्य पाषाण काल, बी ऑप्शन है ताम्र पाषाण काल, सी ऑप्शन है नवपाषाण काल, डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो कब बना था मानव प्रोड्यूसर और कंज्यूमर दोनों? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, नवपाषाण काल में। ठीक है जी, मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक और उपभोक्ता नवपाषाण काल में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, प्रसिद्ध पशुपति की मोहर कहाँ से मिली है? तो प्रसिद्ध जो पशुपति की मोहर है वो कहाँ से मिली है? तो ए ऑप्शन है हड़प्पा, बी ऑप्शन है लोथल, सी ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, डी ऑप्शन है रंगपुर। तो प्रसिद्ध पशुपति की मोहर कहाँ से मिली थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, मोहनजोदड़ो में। ठीक है जी, प्रसिद्ध पशुपति की मोहर जो है वो मोहनजोदड़ो में मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ किस सभ्यता से माना जाता है? तो भारत में जब मूर्ति पूजा आरंभ की गई थी तो किस सभ्यता से माना जाता है कि आरंभ की गई थी? तो ए ऑप्शन है सिंधु घाटी सभ्यता, बी ऑप्शन है वैदिक सभ्यता, सी ऑप्शन है मौर्य सभ्यता, डी ऑप्शन है गुप्त काल। तो कब से शुरू की गई थी, किस सभ्यता से शुरू की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, गुप्त काल से। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक आर्य जो थे वो किसकी पूजा करते थे? तो ए ऑप्शन है प्रकृति की, बी ऑप्शन है गाय की, सी ऑप्शन है वृक्ष की, डी ऑप्शन है माता की। तो किसकी पूजा करते थे ऋग्वैदिक आर्य? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, प्रकृति की, यानी कि नेचर की। ऋग्वैदिक आर्य लोग थे जो वो प्रकृति की पूजा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य लोग भारत में सबसे पहले कहाँ बसे थे? तो जो आर्य लोग थे वो भारत में आए थे तो सबसे पहले कहाँ पर बसे थे? तो ए ऑप्शन है सप्त सिंधु प्रदेश, बी ऑप्शन है नर्मदा घाटी, सी ऑप्शन है यमुना, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो सबसे पहले कहाँ बसे थे जब आर्य लोग भारत आए थे? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, सप्त सिंधु प्रदेश में। ठीक है जी, आर्य लोग सबसे पहले भारत आए थे तो सप्त सिंधु प्रदेश में बसे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, गायत्री मंत्र किससे संबंधित है? तो जो गायत्री मंत्र है वो किससे संबंधित है? तो ए ऑप्शन है ऋग्वेद, बी ऑप्शन है यजुर्वेद, सी ऑप्शन है सामवेद, डी ऑप्शन है अथर्ववेद। तो गायत्री मंत्र जो है वो किससे संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, ऋग्वेद से। ठीक है जी, गायत्री मंत्र जो है वो ऋग्वेद से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो इनमें से जो सबसे पुराना वेद है, प्राचीनतम वेद, वो कौन सा है? तो ए ऑप्शन है ऋग्वेद, बी ऑप्शन है सामवेद, सी ऑप्शन है यजुर्वेद, डी ऑप्शन है अथर्ववेद। तो कौन सा वेद है जो सबसे पुराना वेद है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, ऋग्वेद। ठीक है जी, ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना, सबसे प्राचीनतम वेद माना जाता है। ठीक है जी, इसका राइट आंसर होगा A option Rigveda. Next question है, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला था? तो उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किसी देवता को मिला था, तो वो देवता कौन था? तो ए ऑप्शन है वरुण, बी ऑप्शन है प्रजापति, सी ऑप्शन है विष्णु, डी ऑप्शन है महेश। तो जो ये उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान था वो किस देवता को मिला था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, प्रजापति। ठीक है जी, प्रजापति को वो स्थान मिला था। उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान जो था वो प्रजापति को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक कौन था? जो पाटलिपुत्र नगर था उसका संस्थापक कौन था? तो कौन था? ए ऑप्शन है बिंबिसार, बी ऑप्शन है अजातशत्रु, सी ऑप्शन है उदयन, डी ऑप्शन है धनानंद। तो कौन था पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, उदयन। उदयन जो था वो पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक का संस्थापक था। ठीक है जी, उदयन इसका राइट आंसर होगा। जो उदयन था वो हर्यक वंशी अजातशत्रु का पुत्र भी था। ठीक है जी, तो इसका जो राइट आंसर होगा पाटलिपुत्र नगर संस्थापक कौन था? Udayan, C option. Next question है जी, सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? तो सिकंदर के समय जो था मगध पर किसका शासन था? तो ए ऑप्शन है महापद्मनंद, बी ऑप्शन है धनानंद, सी ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य और डी ऑप्शन है पोरस। तो सिकंदर के समय मगध का कौन शासक था? किस किसका शासन था उस पर मगध पर? तो, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, धनानंद। ठीक है जी, सिकंदर के समय मगध पर धनानंद का शासन था। ये जो धनानंद है ये मगध के नंद वंश का अंतिम राजा भी था। ठीक है जी, अंतिम राजा था ये नंद वंश का। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, धनानंद। ठीक है जी, तो फ्रेंड्स ये एसएसटी के Important questions थे जो कि सीटेट के एग्जाम में आ सकते हैं, बहुत ही Important questions हैं, इनको आप जरूर कर लेना। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे और मैं आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करता रहूँ। ठीक है जी, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और Important questions के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।